हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग का क्लास फाइव का जो चैप्टर चल रहा था human body food and health, उसका नेक्स्ट टॉपिक देखो क्या है, जर्म्स मीन्स कीटाणु। तो उन, उसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग। Germs are the microscopic organisms which causes many diseases. कीटाणु वो माइक्रोस्कोपिक, वो सूक्ष्मदर्शी जीव होते हैं जो बहुत सारी बीमारियों के कारण होते हैं, जिनके कारण बहुत सारी बीमारियाँ होती है। They are called microscopic organisms because they are very small in size and can only be seen by microscope. ऐसे जो कीटाणु होते हैं उनको माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म क्यों बोला जाता है? इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं, बहुत ही टाइनी साइज़ के होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, जिसको कि हम लोग आसानी से देख नहीं सकते हैं। तो उनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। बिना माइक्रोस्कोप के वैसे छोटे-छोटे जर्म्स को हम लोग नहीं देख सकते। जैसे कि हमारे हाथों पे ही बहुत सारे जर्म्स होते हैं, बहुत सारे, बट क्या हम देख सकते हैं? नहीं देख सकते हैं। तो अगर उन जर्म्स को हमें देखना है तो हम माइक्रोस्कोप से अगर देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारे हाथों में, हमारे आसपास कितने सारे जर्म्स हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट है देखो माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप तो सुन रहे हो, यहाँ पे देख रहे हो कि माइक्रोस्कोप है, माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, बट माइक्रोस्कोप है क्या? तो माइक्रोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक यंत्र होता है, जिसका इस्तेमाल हम लोग क्यों करते हैं? छोटी-छोटी चीज़ों को देखने के लिए। The instrument which is use to see very tiny small objects. Tiny means होता है छोटा। वो यंत्र जिसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है? छोटी-छोटी वस्तुओं को देखने के लिए। वैसे यंत्र को हम लोग बोलते हैं माइक्रोस्कोप। ओके, याद रहेगा। जर्म्स क्या है? जर्म्स मीन्स कीटाणु, जो बहुत सारी बीमारियां फैलाते हैं और बहुत ही छोटे साइज़ के होते हैं ये, इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। अब एक बात है, हम लोग जर्म्स क्यों पढ़े? जर्म्स के बारे में, जर्म्स के बारे में इसलिए पढ़ा है हम लोगों ने क्योंकि कम्युनिकेबल जो डिजीज़ हम लोगों ने पढ़ा था, वैसे डिजीज़ जो कि फैलती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में, तो इनको फैलाने का काम कौन करते हैं? ये जर्म्स करते हैं। ठीक है, और ये जर्म्स के कारण ही ये सारी डिजीज़ेज होती है और इसको फैलाने का काम भी जर्म्स ही करते हैं। तो communicable diseases are spread from one person to another person. Communicable disease क्या है? जो एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलती है। This diseases are caused by various types of germs. और ये जो बीमारियां हैं ये बहुत तरह के छोटे-छोटे जर्म्स के कारण होती है, छोटे-छोटे कीटाणुओं के कारण होती है। ओके, तो अब कुछ जर्म्स के नाम दिया हुआ है, देखो टेबल दिया हुआ है यहाँ पे, कुछ जर्म्स का नाम दिया है और इसके कारण कौन सी बीमारी होती है और ये किस तरीके से उस बीमारी को फैलाने का काम करता है, ये भी दिया हुआ है। ठीक है, type of germs means germ के प्रकार कौन-कौन से जर्म्स हैं, डिजीजेज कॉज्ड मतलब कि इनके कारण कौन-कौन सी बीमारियां होती है, एंड मोड ऑफ स्प्रेड और ट्रांसमिशन, ये जो फैलाव है इनका ट्रांसमिशन मीन्स भी होता है मतलब कि फैलाव, तो ये किस तरीके से एक पर्सन से दूसरे पर्सन में बीमारी को फैलाते हैं ये भी देखना है। तो सबसे पहला है जर्म बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया के कारण कौन सी बीमारी होती है? Cholera, typhoid and tuberculosis means TB.
तो ये जो बीमारी है ये बैक्टीरिया के कारण होती है और ये फैलेगी कैसे? वाटर से और एयर से। अगर किसी पर्सन को वो बीमारी है, मान लो कि कॉलेरा है, अगर उसका जूठा पानी हम लोग पी रहे हैं या फिर उसके आसपास हम लोग हैं तो वो पानी के द्वारा या फिर हवा के द्वारा हमारे बॉडी के अंदर आ सकती है और हमें भी वो बीमारी हो सकती है। वायरस, नेक्स्ट है वायरस। देखो वायरस तो तुम लोग सुन ही रहे हो आजकल कोरोना वायरस के बारे में बहुत, तो पहले ही बता चुके हैं कि जो कम्युनिकेबल डिजीज़ जो है वो एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलती है, तो कोरोना जो वायरस है वो भी क्या करता है, वो भी एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलाते है ये डिजीज़ को, तो वो भी एक तरह का वायरस है। तो वायरस के कारण कौन कौन सी बीमारियाँ होती है, देखो यहाँ पे common cold, flu, viral fever, measles and mumps. सर्दी, खांसी, बुखार, मीजल्स, मम्स, ये सारी जो भी बीमारियाँ हैं वो वायरस के कारण होती है। सर्दी, खांसी, फीवर तो सबको पता है। मीजल्स क्या होता है? मीजल्स में भी फीवर बहुत ज़्यादा होता है, हाई फीवर होता है, बच्चों में ये अधिक होता है। और क्या होता है, बॉडी में ना स्पॉट्स टाइप के रेड रेड स्पॉट्स हो जाते हैं चेहरे पे, गले में, जिसके कारण बहुत प्रॉब्लम होता है और इसके कारण डेथ भी हो जाता है बहुत सारे बच्चों का। फिर से मम्स, मम्स जो गले, चेहरे में जो साइड में जो गले के पास जो फूल जाता है और उसमें पेन होता है, तो उस उस बीमारी को बोलते हैं मम्स, ठीक है। तो ये जो डिजीज़ है ये वायरस के कारण होती है और ये स्प्रेड किसके थ्रू होता है? एयर के थ्रू स्प्रेड होता है, हवा के थ्रू। अगर किसी को सर्दी है, अगर वो तुम्हारे सामने छींक दिया तो वो तुम्हें भी हो सकती है ना। कैसे हो सकता है? वो जब छींकता है तो वो जो जर्म्स है उसके मुंह से निकल के हवा के थ्रू तुम्हारे बॉडी में आ जाते हैं, जिसके कारण तुम्हें भी सर्दी खांसी हो जाती है। नेक्स्ट है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ भी एक जर्म है जिसके कारण कौन कौन सी बीमारियाँ होती है? Dysentery and malaria. Dysentery means क्या हो गया कि जो स्टूल है, जो हमारे बॉडी से वेस्ट मटेरियल निकलता है स्टूल, तो वो कैसे निकलता है? एक तो वाटर ही निकलेगा, लूज मोशन हो जाएगा और साथ में उसके साथ ब्लड भी आएगा, तो वैसे कंडीशन को बोलते हैं वैसे डिसेंट्री बोलते हैं। और मलेरिया पता है मच्छर के काटने से होती है मलेरिया। तो जो मलेरिया है वो आ, उसमें हाई फीवर होता है, रह रह के फीवर आता है, कभी ठंड लगती है कभी गर्मी लगती है, है ना। तो ये जो डिजीज़ है वो कैसे स्प्रेड होता है? वाटर से, इंसेक्ट बाइट से, पानी के द्वारा। अगर गंदा पानी हम लोग पी रहे हैं, उसमें अगर प्रोटोजोआ है, अगर उसको हम लोगों ने पी लिया तो हमें वो बीमारी हो जाएगी। या फिर अगर जैसे मलेरिया होता है मच्छर के काटने से, अगर किसी पर्सन को मलेरिया है, उसको अगर मच्छर काट लिया तो फिर वो जाके वही मच्छर जब दूसरे इंसान को काटेगा तो दूसरे इंसान को भी मलेरिया हो जाएगा। तो मच्छर के काटने से भी या इंसेक्ट के काटने से भी फैलता है ये। नेक्स्ट है फंगस, है ना। फंगस से कौन सी बीमारी होती है? रिंग वॉर्म, जिसको कि दाद भी बोलते हैं ना, रेड रेड हो जाते हैं, गोल जैसा रिंग जैसा बन जाता है और उसमें ईचिंग होता है, खुजली होती है बहुत ही, तो वैसी बीमारी को बोलते हैं रिंग वॉर्म। और ये कैसे फैलता है? डायरेक्ट कांटेक्ट से। अगर किसी पर्सन को रिंग वॉर्म है, अगर उसके कांटेक्ट में हम लोग आते हैं तो वो बीमारी हमें भी हो सकती है, हमारे बॉडी में भी रिंग वॉर्म हो सकता है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये सब बीमारियाँ हमें ना हो तो हमें क्या करना चाहिए? We should keep our surrounding clean, we should not let stagnant water breed mosquitoes as they spread malaria. हम हमें अपने आसपास साफ़ सफाई रखनी चाहिए और हमें अपने आसपास पानी जमा होने नहीं देना चाहिए। स्टैगनेंट वाटर मीन्स रुका हुआ पानी। तो अगर हम लोग अपने आसपास पानी जमा होने देंगे, स्टैगनेंट वाटर रहेगा, तो जो मच्छर है वो अपना जो लार्वा है उसी में देंगे, लार्वा मीन्स वो अपने बच्चे उसी में देंगे, तो बहुत ज़्यादा ही संख्या में मच्छर हो जाएंगे अगर हमारे घर के आसपास, तो वो काटेंगे तो ऑब्वियसली हमें बीमारी हो सकती है। Garbage should be removed properly, people should be educated about health care. जो कचरे हैं, कूड़े कचरे हैं, उनको समय समय पर साफ़ करते रहना चाहिए, हमेशा साफ़ करना चाहिए। और लोगों को हम सबको बताना चाहिए कि हम लोग अपने आसपास कैसे सफाई रख सकते हैं, अपने हेल्थ को सुरक्षित रखने के लिए, खुद को सुरक्षित रखने के लिए किस तरीके से साफ़ सफाई रख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, इस वीडियो में इतना ही। इसके ये सारी चीज़ों को नोट करके तुम लोग लर्न करते रहो और आगे हम और देते रहेंगे वीडियोस, जिससे कि तुम लोग का पढ़ाई जो है वो कंटिन्यू रहेगा।